और कश्मीरी पंडितों की हत्या पर सियासत भी गर्मा गई है। कॉंग्रिस, पीडीपी और नाशनल कॉंफरेंस ने केंदर सरकार पर सवाल खड़े कर दिये। धाटी में जिस तरह से कश्मीरी पंडितों को निशाना बनाया जा रहा है। उस पर विपक्षी दरों ने केंदर सरकार पर हमला बोल दिया है। केंदर सरकार पर निशाना साधा। पीडीपी ने ट्वीट कर पूछा कि क्या सरकार अभी हालात समान होने का दावा करेगी। निशनल कंफरेंस ने भी कश्मीरी पंडितों की हत्या पर चिंता जताई और इसको लेकर पार्टी में एक प्रस्ताव भे पारित किया गया। ये सिलसला अब रुकना चाहिए, खून खराबा रुकना चाहिए, यहां के लोगों को हक है अमन में रहने का और ये अफसोसकुन सूरतहाल जो आज कश्मीर में बन रही है, ये रुकनी चाहिए। और जमू कश्मीर में टार्गेट किलिंग पर AIMIM चीफ ओवैसी ने मोदी सरकार को जिम्मेदार ठराया और कहा है कि सरकार की गलत नीतियों की वज़ा से घाटी में आतंकी घटनाओं में बढ़ोतरी हुई है। कश्मीरी पंडिटों गोली मारी जा रही है, जो हिंदूस माइनरटी से उनको गोली मारी जा रही है। कौन जिम्मेदार है इसका? दरेंदर मोडी की सरकार किस पर जिम्मेदार यायत करेगी इसका हम को बताएं, देश को बताएं। कि इसकी जिम्ह धरी इसकी देश की सरकार पर आजती है जो मुटी सरकार कि आजोती है आप n नहीं रोक पार रही है आपकी नाकामी है और वही गलती कर रहे हैं जो 1989 में हमने की ती काarte गाभ्त सप्व इसिवन के सामेल एलेक्षन लिक्षन रिख था तो आज आज आपने डिलिमिटेशन करकर उसको जरिमाइंडरिंग कर दिया तीसरा आप महां के पॉलिटीशन को लिवर्स नहीं है बोलने की इजाज़त नहीं है आप पॉलिटीशन की हाथ में कुछ ही नहीं महां पर चौता आप सिफ पिक्चर्स को प्रमॉट कर रहे हैं आपका काम स पिक्चरों का पॉबलिसिटी करना आपका काम है आप बोलिए कि आप रात में क्यों बन कर रहे हैं कश्मीरी पंडिट के पूरे लाखों को यह पूरी गलती जो कुछ हो रहा है यह गलती नहरेंदर मोडी की सरकार पाजलती है अड़ी सुमवार से शुक्रवार शाम छे बजे सिर्फ टीवी नाइन भारतवर्श पार